And आज एक न्यू Tutorial हमने पोस्ट करा है यूट्यूब पे। सो बहुत ही सटल एंगेजमेंट लुक है, तो आपको भी ये सीखने को मिलेगा। तो सबसे पहले जाके मेरे इंस्टाग्राम पेज को फॉलो करो ताकि आपको छोटे छोटे little little updates, tips and tricks, जो भी आपको पूछताछ करनी है, कुछ भी ज्ञान लेना है तो आप मेरे इंस्टाग्राम चैनल को फॉलो कर सकते हो। आपको सब कुछ उधर से मिलने वाला है, उधर भी बहुत सारे Tutorial आते हैं। सो स्टार्ट करते हैं with a subtle engagement look tutorial. So client की डिमांड थी कि हमें बहुत ही सटल लुक चाहिए, तो हम सबसे पहले आई कंसीलर लगा रहे हैं। आई कंसीलर ज़्यादा इतना स्पेसिफिक नहीं होना कि कौन सा लगाना है, आप कोई भी आई कंसीलर को लगा सकते हो, कोई भी ब्रांड का, इवन फाउंडेशन को भी लगा सकते हो। तो उसे आपको अच्छी तरह स्मज करना है नोज़ के बाहर तक एंड आईज़ के पीछे तक। आपको लिमिटेड स्पेस नहीं देनी है। आई मेकअप के कलर्स को ब्लेंड करने के लिए बहुत स्पेस चाहिए होती है, तो उतनी स्पेस उसको दो। जहाँ पर कंसीलर रुक गया it means वहाँ पर हमारा जो कलर है वहाँ पर रुक जाएगा। सो, अभी हम spooked eye shadow palette from Forever 52 हम यूज़ कर रहे हैं। सो, जैसे कि जहाँ पर देखो सटल वर्ड आ जाता है ना, तो मेरे दिमाग में एक चीज़ आ जाती है कि सटल का मतलब कि हमने बहुत ही ब्यूटीफुल नेचुरल मेकअप करना है और बहुत ही ज़्यादा लेयरिंग नहीं करनी और बहुत ही ज़्यादा कलर वेरिएशन नहीं दिखानी है। Purple then blue then pink then glitter and all and all and all. तो इस चीज़ का ध्यान रखना, सटल मीन्स कि हमने दो तीन आई शेडो में उनका आई मेकअप ख़त्म करना है। सो, मैंने ट्रांजिशन पे हल्का सा पीची कलर दिया, then उसके बाद मैं लाइनर को स्मज कर रहा हूँ थोड़ा सा, आ, आ, मतलब डार्क मेहरूनिश सा कलर है, रिकोड की पेंसिल है, तो अच्छी तरह से उसे स्मज कर रहे हैं। और थोड़ी सी शार्पनेस देने के लिए मैं अपने पेंसिल ब्रश से लाइनर को थोड़ा सा बाहर की तरफ भी स्मोक आउट कर रहा हूँ ताकि उसकी जो विंग है वो मेंटेन रहे। Then उसके बाद मैं थोड़ा सा अपना कलर लूँगा, लाइक, अ, मतलब कि थोड़ा सा डार्किश, जो हमने लास्ट हमने कलर लिया था थोड़ा लाइटर लिया था, उसी कलर टोन में, कलर मैंने चेंज नहीं किया, उसी कलर टोन में मैं थोड़ा सा डार्कर कलर ले रहा हूँ और अपनी क्रीज लाइन को थोड़ा थोड़ा सा इंटेंस कर रहा हूँ ताकि जो मेरी, देखो एक चीज़ मेरे को बहुत अच्छी लगती है, क्रीज को थोड़ा सा इंटेंस करना। अगर हम नहीं करते हैं ना तो हमारी आई शेप प्रॉपर नहीं बनती है। तो आप देखोगे कि जैसे ही मैंने क्रीज को इंटेंस करा है तो उसकी जो डेप्थनेस है वो थोड़ी सी हमें विजिबल होनी शुरू होगी। आई मेकअप बिल्कुल भी हमारा फ्लैट नहीं लग रहा है। सो, इससे क्या हो रहा है, जो हमारा आई मेकअप है थोड़ा सा कंप्लीशन की तरफ जा रहा है। एंड सेम अदर साइड पर भी हम डार्क कलर को थोड़ा थोड़ा स्मज कर रहे हैं और ब्रशेज़ वो यूज़ करो जो आपको कंफर्टेबल लगते हैं, लाइक साइज़ वाइज ऐसे नहीं मैं डिफाइन कर सकता आपको कि इस एरिया के लिए ये वाला जाएगा, इस एरिया के लिए ये वाला जाएगा, इस ब्रांड का जाएगा। जो आपके हाथ में सेट बैठते हैं, आपको सेटिस्फैक्शन होती है, उससे आप यूज़ कर सकते हो। सो फ्रंट पे मैं हल्का सा फ्लैट कम फ्लफ़ी ब्रश लेके एक हल्का सा बेज कलर दे रहा हूँ, क्योंकि जो ड्रेस है ना वो भी कुछ इस कलर में है। तो जैसे कि आपने फाइनल लुक में देखा होगा, तो हल्का सा बेज कलर में सेमी स्मोकी टाइप सा कर रहा हूँ, बट लाइटर वे में। तो अभी मैंने शोपैरल की पैलेट ली है, उसे पिक करा है विद द पेंसिल ब्रश और थोड़ा सा इनर कॉर्नर को हाईलाइट कर रहा हूँ। देखो एक होता है शिमरी आई मेकअप, ठीक है, अगर मैट के ऊपर आपने शिमरी कर दिया तो it means वो शिमरी नहीं रहा।
अगर आपने इनर कॉर्नर में शिमरी देना है तो आप इनर कॉर्नर में दे सकते हो, ताकि जो वो मेकअप है थोड़ा सा ग्लैम लुक में आएगा और जो आपकी एंगेजमेंट की लुक है वो मेंटेन रहेगी। ठीक है, सो अभी जो हमारी पेंसिल है वो थोड़ी डाउन हो चुकी है ड्यू टू क्योंकि उसके ऊपर शेडोज़ आ चुकी हैं, तो इसीलिए हम उसे दोबारा रीबिल्ड कर रहे हैं और थोड़ी सी शेडो दोबारा लगा रहे हैं, पेंसिल दोबारा लगा रहे हैं, ताकि जो उसका कलर है वो मेंटेन रहे। और लाइनर पहले लगाना मेरे को इसीलिए अच्छा लगता है, हमें पता लगता है कि यार ये वाला लाइनर एरिया, इस एरिया पे हमने कुछ नहीं करना, उसके ऊपर ऊपर ही हमने आई मेकअप करना है, प्लस एक लुक हमें पता लगती रहती है। तो मेरे को लाइनर लगाना पहले बहुत अच्छा लगता है, आपने लगाना नहीं लगाना वो आपकी टोटली मर्जी है। और अपर वाटर लाइन पे मेरे को काजल फिल करना है, इससे ना मेरे को जो मेरी लुक है वो फुलर लुक लगती है। कई बार देखते हो आप आइज़ देखते हो ना किसी भी क्लाइंट की, तो उसके आइज़ में ना स्पेस बहुत ज़्यादा होता है अपर टाइट लाइन पे, तो उसको स्पेस को फिल करने के लिए हम काजल फिल कर देते हैं और बहुत ही अच्छी लुक आती है। सो, अभी हम स्मैश बॉक्स का प्राइमर यूज़ कर रहे हैं, फोटो फिनिश प्राइमर, बहुत ही अच्छा प्राइमर है। ऑल स्किन टाइप आप किसी पे भी यूज़ कर सकते हो, मतलब हर तरह की स्किन पे, टेक्सचर्ड पे, किसी पे भी। अगर आपके पास कोई ऑल्टरनेट नहीं है तो आप स्मैश बॉक्स का फोटो फिनिश प्राइमर आप यूज़ कर सकते हो और उसे अच्छी तरह स्मज करना all over the skin. Then जैसे कि आपको पता है कि हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या आता है, आता है करेक्शन। तो देखो आपको फेस पेंट पे इतनी ज़्यादा करेक्शन नहीं दिख रही है, तो इस, इसका मतलब ये नहीं कि हमने पूरा ऑरेंज ऑरेंज कर देना है। अगर करेक्शन नहीं दिख रही इसका मतलब ये भी नहीं हमने करेक्शन बिल्कुल नहीं करनी। देखो क्लाइंट, आप खुद पे अगर मेकअप कर रहे हो तो आप डेफिनेटली करेक्शन अवॉइड कर सकते हो, बट जब क्लाइंट की बात आ जाती है ना तो आपको सिक्योर होके चलना है कि यार थोड़ी देर बाद अगर थोड़ा सा भी इनको ग्रे दिखना शुरू हो गया तो हमारी लग जाएगी। तो इसीलिए थोड़ा सा ध्यान रखना है कि आपको करेक्शन करके चलना है, मिनिमल मिनिमल करो बट करो। सो अभी हम नार्स की फाउंडेशन यूज़ कर रहे हैं और इसका जो शेड है हमने दो मिक्स करे हैं, वो है फीजी एंड मॉन्ट ब्लैंक। क्योंकि उनका कलर फेयर है तो हम फेयर फाउंडेशन यूज़ करेंगे और उसे अच्छी तरह से हम ब्लेंड करेंगे स्किन पे with the beauty blender. So आप कोई भी ब्यूटी ब्लेंडर यूज़ कर सकते हो जो भी आपको कंफर्टेबल लगे। मैं प्लूम एंड फॉरएवर 52 का ब्लेंडर यूज़ करता हूँ। आप ना सभी, मैं जो कमेंट्स पढ़ता हूँ वो प्रोडक्ट स्पेसिफिक बहुत ज़्यादा हो जाते हो, तो इतना ज़्यादा प्रोडक्ट स्पेसिफिक नहीं होना, जो आपको कंफर्टेबल लगे, जो आपको अच्छा लग रहा है। देखो मेरे को भी किसी ने नहीं बताए थे कि आपको ये ये प्रोडक्ट्स लेने हैं, तो हमें जैसे एक ब्रांड है उसमें से कोई चीज़ लेनी पड़ती है ट्राई करने के लिए, उसको कैसे यूज़ करें, किस तरह की स्किन पे, खुद सेल्फ जजमेंट करनी पड़ती है। तो बहुत ही ज़्यादा वो मत किया करो प्रोडक्ट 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 प्रोडक्ट, भाई ट्राई तो करो, आपको तभी पता लगेगा, एक बार यूज़ तो करके देखो। मेरा ज्ञान मे बी आपके लिए वो अपोजिट हो या आपको वो कोई और ट्यूटर कुछ और बता रहा हो, तो आपको क्या लगता है अपना ज्ञान आपको खुद बनाना पड़ेगा।
So back to tutorial. So हम अभी कर रहे हैं कंसीलिंग विद द, कौन सा हमने यूज़ करा है, टू फेस्ड का कंसीलर। उसमें जो हमने कलर यूज़ किया है वो है मार्शमेलो, क्योंकि वो फेयरेस्ट कंसीलर है। और उसके बाद थोड़ी थोड़ी लिटिल लिटिल ब्रॉन्जिंग कर रहे हैं। एक ब्रॉन्जिंग करने से क्या होता है, फेस थोड़ा सा अपलिफ्ट हो जाता है, टाइट हो जाता है, थोड़ी सी फेस शेप आ जाती है। अगर थोड़ा सा फैटी फेस है तो आप क्रीम ब्रॉन्जर यूज़ कर सकते हो, अदरवाइज़ आप कोई भी ब्रॉन्जर यूज़ कर सकते हो, मतलब पाउडर ब्रॉन्जर भी यूज़ कर सकते हो बाद में, अदर आप क्रीम ब्रॉन्जर अवॉइड भी कर सकते हो। जो मेरे को क्रीम ब्रॉन्जर है ना वो बहुत ज़्यादा शार्पली लगाना अच्छा नहीं लगता, क्योंकि बाद में वो ब्लेंड नहीं होता। सो इसीलिए हम बहुत ही सॉफ्टली तरीके से अपना ब्रॉन्जर को ब्लेंडिंग वे में ही लगाएंगे, देन उसके बाद ब्लेंड करेंगे उसे अच्छी तरह, ताकि कोई भी मेरे जो ब्रशेस के ड्रैगिंग स्ट्रोक्स हैं वो बिल्कुल भी विजिबल ना हो। एंड अभी हम पाउडर सेट कर रहे हैं with the beauty blender. So powder आप कोई भी यूज़ कर सकते हो, Huda Beauty, Laura Mercier, Chanel, Estee Lauder, Fenty. जो मैं इधर यूज़ कर रहा हूँ, मैं अभी लॉरा मर्सियर का पाउडर यूज़ कर रहा हूँ और बहुत ही मिनिमल क्वांटिटी में, और थोड़ा सा अंडर आइज पे ज़्यादा रखता हूँ एंड लाफ लाइन्स पे। तो इसीलिए इस चीज़ का ध्यान रखना, जहाँ पर क्रीजेज हैं वहाँ पर अच्छे से सेट करो, बाकी भी जितना रिक्वायर्ड है उतना ही रखो, बहुत ज़्यादा पाउडर आपने नहीं रखना है। कई बार आप देखते हो बहुत ज़्यादा पाउडर फेस पर रखा होता है, वो उतना बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाता है, तो उस चीज़ का ध्यान रखना। सो, अभी हम ब्लश कर रहे हैं और जो ब्लशर हम यूज़ कर रहे हैं वो है टू फेस्ड का एंड मैक का डेंटी शेड। ये बहुत ही अच्छे ब्लशर्स हैं। ये थोड़े से शिमरी बेस में है तो आप इसे चीक्स पे लगा सकते हो। और जब मैं ब्रश यूज़ कर रहा हूँ ये थोड़ा सा फ्लैट कम फ्लफ़ी ब्रश है, तो आप फ्लैट ब्रशेस भी यूज़ कर सकते हो। फ्लैट मतलब थोड़े से फ्लफ़ी में होंगे, और या बिल्कुल ही फ्लफ़ी ब्रश भी आप यूज़ कर सकते हो ब्लशर लगाने के लिए। तो हम ब्लशर चीक्स पे लगा चुके हैं। ओवर डू मत किया करो, बार बार ब्लशर बार बार ब्लशर, तो कई बार इतना ज़्यादा पिंक हो जाता है, क्लाइंट को खुद नहीं अच्छा लगता। हाँ, जो मांगे बार बार उनको लगा सकते हो, जिनको मिनिमल चाहिए तो उनके प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा ब्लशर मत करना। सॉफ्टली थोड़ा सा लगाओ, जाते हुए अगर कम लग रहा है तो और डू कर सकते हो, बार बार नहीं करना। एंड ब्रॉन्जर करने के बाद मैं अपनी ड्यूई लुक को मेंटेन रखने के लिए बहुत ज़्यादा हाइलाइटर नहीं लगाऊंगा। हाँ, बट थोड़ा थोड़ा सा हाइलाइटर हम ज़रूर लगाएंगे। जो मैं हाइलाइटर अभी यूज़ कर रहा हूँ वो है Fenty Beauty and Bobbi Brown का। और हाइलाइटर लगता कहाँ कहाँ पे है, फॉरहेड पे, चीक्स पे, नोज़ पे, तो उसे भरना नहीं है बहुत ज़्यादा, जितना रिक्वायर्ड है उतना ही हाइलाइटर लगाओ।
एक तो मेरे को सबसे जो गंदी प्रॉब्लम लगती है वो है नोज़ की ना आप टिप पूरी भर देते हो, मतलब जो ब्रिज ऑफ नोज़ है ना, सॉरी, वो पूरी भर देते हो, पूरे नोज़ पे नहीं लगाते यार, सिर्फ नोज़ के सेंटर में, आईब्रोज़ के सेंटर में लगा सकते हो, पूरी नोज़ पे मत लगाया करो, मेरे को नहीं अच्छा लगता। आपकी विश, अगर आपको अच्छा लगता है आप लगा सकते हो, मेरे को बहुत ही ज़्यादा चंकी लगता है। सो आईब्रोज़ पे हमने निक्स का टिंट कर चुके हैं और उसे क्लीन कर लिया है। देन उसके बाद अच्छे से हम टिंट करेंगे। अब I look complete करने लगे हैं, तो कंप्लीट करने के ये मतलब है कि ऊपर वाला हमारा जो आई मेकअप है वो हो चुका है। एंड डाउनवर्क पे थोड़ा सा अपनी जो, अ, लोअर लैश लाइन है उसको हम स्मज करेंगे और मैं सेम कलर ले रहा हूँ जो मैंने ऊपर लाइनर एरिया में लिया है, बहुत ज़्यादा डिफरेंट नहीं है। अगर आपको थोड़ा सा कलर्ड करना है तो आप इधर पर्पल भी ले सकते हो, क्योंकि ऊपर सटल है तो नीचे थोड़ा सा लाउड कलर भी दे सकते थे, अदरवाइज़ आप उतना भी रख सकते हो। और थोड़ा सा मैं अपना लाइनर को रीडू कर रहा हूँ एंड अपने जो, अ, मतलब विंग है उसको थोड़ा सा शार्प कर रहा हूँ विद my जो कौन सा ब्रश मैंने यूज़ करा है, आईब्रो शेपिंग ब्रश। तो आप कोई भी ब्रश यूज़ कर सकते हो, बट वो थोड़ा सा तीखा होना चाहिए। तो इससे हमारा जो आई मेकअप है वो कंप्लीट होता है। एंड उसके बाद मैं अच्छे से मस्कारा करूँगा, ताकि मस्कारा में भी आपकी प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा आती है, मेरी भी आती होती थी पहले, क्योंकि मैं मस्कारा ना अच्छी तरह करता नहीं था तो मेरे को डर लगता था, तो मैंने डर निकाला और मस्कारा अच्छी तरह करना शुरू करा, जिससे कि जो मेरी लैशेज़ हैं वो अच्छी तरह स्टिक हो जाती हैं फॉल्स लैशेज़ से और अच्छी शेप बनती है। और कई बार क्या होता है, इतना ज़्यादा पाउडर हमारी लैशेज़ पे दिख रहा होता है और वो पिक्चर्स में भी आता है, तो उस चीज़ का आपने पूरा ध्यान रखना है कि वो आपका जो फुल लुक है वो मेसी ना लगे ड्यू टू मस्कारा अच्छी तरह नहीं हुआ होता। और हम बहुत ही लाइट वेट सिनोरा की लैशेज़ यूज़ कर रहे हैं आइज़ पे, और बहुत ही ज़्यादा नेचुरल लुकिंग लैशेज़ है ये, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हैं। तो ये वाली लैशेज़ बहुत ही कमाल की हैं, सिनोरा लैशेज़, ब्रशेज़, लैशेज़ बहुत ही अच्छे हैं, तो आप बाय कर सकते हो उनके पेज पे जाके। इंस्टाग्राम पे उनका पेज है सिनोरा के नेम से, आप वहाँ से उनसे उनकी लैशेज़ एंड उससे ब्रशेज़ बाय कर सकते हो, बहुत ही अच्छे हैं। सो आईब्रो को हमने पहले थोड़ा सा फिल कर लिया था with the help of tint and उसको शेप कर रहे हैं हम अपने आईब्रो ब्रश के साथ। शेपिंग करते करते अपने आईब्रोज को बहुत ज़्यादा मोटा नहीं करना, तो उस चीज़ का ध्यान रखना कि उतना ही फिल करो जितने आप जो उनकी नेचुरल लुक है वो मेंटेन्ड रहे। एंड फ्रंट से ऑलवेज लाइटर होना चाहिए एंड नीचे पीछे से ऑलवेज थोड़ा डार्कर होना चाहिए। फ्रंट को इतना ज़्यादा मत फिल करो कि वो बहुत ज़्यादा छपी हुई आईब्रोज लगे या स्टिकर्ड आईब्रोज लगे, तो उस चीज़ का थोड़ा ध्यान रखना कि फ्रंट को थोड़ा नेचुरल रखो, लाइटर रखो, ओम्ब्रे इफेक्ट आना चाहिए आपका आईब्रोज में।
सो, हमारी जो लुक है वो कंप्लीट होने वाली है, कंप्लीशन की तरफ है। और उसके बाद हम अपने जो टचअप शॉट्स हैं, जो फाइनल शॉट्स हैं वो कर रहे हैं। लाइक लैश लाइन को हम अच्छी तरह फेरारुशी मस्कारा से टॉपअप कर रहे हैं ताकि जो उसकी लुक है, subtle look, complete look, eye look वो मेंटेन्ड एंड कंप्लीट हो जाए। देन इसके बाद हम लिप कलर लगाएंगे। सो लिप कलर, लिप कलर करने के लिए सबसे पहले हम करेंगे लिप लाइन। तो लिप लाइन करने के लिए मैं यूज़ कर रहा हूँ कलर बार की लिप पेंसिल। उतनी देर लिप शेप से सेटिस्फाइड मत हो जब तक आपकी जो लिप लाइन ही नहीं अच्छी हो रही है। तो लिप लाइन सबसे पहले अच्छी करो तो आपका जो लिप शेड है या लिप शेप है वो बहुत अच्छी तरह उठ के आएगा। तो सबसे पहले जो अपनी शेप बनानी है वो अपनी लिप लाइन से बनानी है। उसके बाद जब फिल करोगे तो ऑटोमेटिकली शेप में ही आएगा। तो अभी हम जो फिल कर रहे हैं वो लिक्विड लिप कलर फिल कर रहे हैं और अच्छे से उसे फिल करेंगे और उसके बाद उसे टॉप अप कर रहे हैं हमारी एस लिप कलर पैलेट में से थोड़े से न्यूड शेड लेके, और वो भी सिमिलर हैं, बहुत ही ज़्यादा अलग शेड नहीं है, तो उसे टॉप अप कर रहे हैं थोड़ा सा लाइटर करने के लिए। एंड उस जब हम लिक्विड के ऊपर क्रीमी लिप कलर लगाते हैं तो उसका इफेक्ट बहुत ही अच्छा है, जैसे कि आप देख सकते हो। सो गाइज इसी से हमारी जो फाइनल लुक है वो कंप्लीट होती है। सो मेरे को सब्सक्राइब करना, शेयर करना और जैसे भी आपको लुक चाहिए वो मेरे को कमेंट करके बताना। मैं और भी और Tutorial आपके लिए लेके आता रहूँगा। Bye bye guys.